तो hello good morning to all of you, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी को अच्छे होंगे। जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि इतिहास का एनालिसिस करके लेके आऊँगा इतनी ज़बरदस्त तरीका से, जो कि आप खुद देखिएगा। तो आज का जो वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है, पूरा लास्ट तक देखिएगा। इसमें सिर्फ मैं 40 क्वेश्चन ही नहीं, इतिहास का 40 ही नहीं, 8 क्वेश्चन जो जीएस में रहता है इतिहास का ही, उसको भी ऐड कर दिया, यानी 48 क्वेश्चन को यहाँ पर फुल एनालिसिस किया जाएगा। और आप खुद देखिए क्लास को पूरी तरह से पूरा एंजॉय लीजिए और लास्ट में बताइएगा किस तरह का एनालिसिस रहा। और मैं खुद भी इतिहास का सेशन शुरू करने वाला हूं, कल या परसों में शुरू हो जाएगा, जिसमें बहुत डिटेल तरीके से पढ़ाऊंगा। और उम्मीद करूंगा कि जो मैं चीज़ें पढ़ाऊंगा ना उसमें आप लोग 48 क्वेश्चन जो इतिहास का आएगा ना, तो 48 इतिहास के क्वेश्चन में से कम से कम आपका 40 प्लस क्वेश्चन नहीं लड़ेगा तो हमसे कहिएगा, ठीक है ना। इतनी ज़बरदस्त तरीका से उसको मैं बता दूंगा। यहाँ पर देखिए ज्योग्राफी का ऑलरेडी हम लोग एनालिसिस करके वीडियो डाल चुके हैं लोग, टी आर ए 2 का भी और टी आर ए 3 का भी, दोनों का करना जरूरी इसलिए है क्योंकि अभी फिलहाल में दो ही एग्जाम हुआ है और दोनों को कंपेयर करके देखना पड़ेगा कि कहाँ से टॉपिक उठा रहा है, इसीलिए दोनों का एनालिसिस जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ इस पहला क्वेश्चन देखिएगा, तो यहाँ पर लिखा है कि किस नेतृत्व में संथाल विद्रोह अठारह सौ छप्पन, पचपन और छप्पन में हुआ। ये आप लोगों का क्वेश्चन जो है इसका आंसर आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर आइए, यहाँ पर देखिएगा तो पूरी संथाल विद्रोह विद्रोह की कहानी दिया हुआ है, जिसमें आप देखेंगे तो सिंधु, कन्हा, चांद, भैरव ये जो थे ये नेता थे। इसमें अब इस ऑप्शन में ना कहीं भी सिंधु, चांद, भैरव, कन्हा ये कोई भी नाम नहीं दिख रहा है, तो क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है सिंधु और कान्हू, जिसका होगा क्वेश्चन उन्होंने ऐसे यहाँ पर लिख के ऐसे दिया हुआ है, ठीक है। हमें जहाँ से मिलता है क्वेश्चन, जहाँ से पीडीएफ मिलता है, आप सभी के सामने प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। पहला क्वेश्चन का मिल गया, अब ये दूसरा लगातार देखिएगा जीएस के जितने भी क्वेश्चन है ना, 8 के 8 क्वेश्चन, सारे आठों के आठों क्वेश्चन आपको सामने दिख जाएगा, ठीक है। ये रहा 5 मार्च 1931 ईस्वी में कौन सी घटना घटी थी, तो 5 मार्च को कौन सी घटना घटी थी भैया, तो 5 मार्च 1931 को। आज ये 5 मार्च 1931 को कौन सी घटना घटी थी, यहाँ देखिए है ना, इसको थोड़ा और जूम कर देता हूँ कि और क्लियर आपको दिखे, ठीक है। 5 मार्च 1931 को कौन सी घटना घट रही है भैया, तो गांधी इरविन ना पैक्ट हो रहा है, यानी गांधी इरविन समझौता हो रही है किस तारीख को, 5 मार्च 1931, एकदम डेट के साथ दिख रहा है। और ये बुक का ही है, ठीक है, ये किताब के अंदर के एस सी ई आर टी का ही है, एस सी ई आर टी भूगोल का ही, दोनों का क्वेश्चन का मैं आंसर दिखा रहा हूँ, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन आ जाइए, बिहार यूथ लीग का गठन कब हुआ। अब इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढते ढूंढते बहुत सारे बच्चे रह गए कि भैया ये कहाँ दिया है आंसर, है कि नहीं है। बहुत सारे बच्चे ढूंढते रह गए थे कि बिहार यूथ लीग का, देखो सेम टू सेम यही वर्ड यही लाइन मिल जाएगा। देखो यूथ लीग है ना, युवा लीग का, इसका गठन कब कहाँ हुआ था और कि, कि, आ, कब हुआ था, पूछ रहा है कब हुआ, ठीक है। आज इसका आंसर देखिए, यहाँ सेम क्वेश्चन में ऐसे ही दिया हुआ है, बिहार युवा संघ की स्थापना, क्या दिया हुआ है, ध्यान से देखो, बिहार युवा संघ यानी यूथ लीग यानी युवा संघ है ना, युवा संघ की स्थापना, आंसर देखो डी आंसर 1928। देख रहे हो क्वेश्चन सेम टू सेम वही है। और ये क्वेश्चन जो है कहाँ से आया है इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, है ना। और ये क्वेश्चन किस तरह है, सेम टू सेम क्वेश्चन जो गया, देखिए बिहार यूथ लीग का है ना, ये वाला 1928 सेम टू सेम दिख गया, ठीक है।
आगे जी अगला क्वेश्चन देखिए, है ना, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है 6 अप्रैल 1930 को चंपारण के नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया। अब ये 6 अप्रैल 1930 को सिंपल है कि चंपारण में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व कौन कर रहा था। चंपारण में अगर नमक सत्याग्रह कोई नेतृत्व कर रहा था तो कौन कर रहा था सबसे पहले, तो सबसे पहले कौन कर रहे थे, इस ऑप्शन में से विपिन बिहारी होंगे, लक्ष्मी नारायण होंगे, रामलाल प्रसाद होंगे, क्या होंगे। आइए इधर इधर आइए, यहाँ देखिए इसका भी क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में पहले ही से मालूम चल गया था कि ये देखिए, है ना, मतलब कहने का मतलब क्या है कि ये जो क्वेश्चन पहले से बहुत सारे ऐसे बुक है जिसमें क्वेश्चन ऑलरेडी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, जैसे ऑफलाइन पहले मैं पढ़ाता था तो उसमें सीधे सीधे क्वेश्चन को हम लोग प्रैक्टिस कराए हुए थे लोग, तो वही क्वेश्चन सेम टू सेम उठा कर दे दिया। यहाँ पर देखिए आप पढ़िएगा तो बिहार में नमक सत्याग्रह क्रम में कितने व्यक्तियों ने पहला जस्ता चंपारण के लिए श्री विपिन बिहारी की अध्यक्षता में चला। तो यही दिख रहा है कि अध्यक्ष कौन से है, विपिन बिहारी है कि नहीं, दिख रहा है कि नहीं? पहला नमक सत्याग्रह का जो पहला जत्था चला था, यानी पहली बार नमक सत्याग्रह का शुरुआत में कौन थे, तो विपिन बिहारी शर्मा थे। और नमक सत्याग्रह और शुरू कभी से हुआ था, छः अप्रैल से हुआ था डांडी मार्च से, तो सबसे पहले तो वही हुआ विपिन बिहारी। अब देखो ऐसा तो नहीं है क्वेश्चन हो वो वही आ जाएगा, जो लिखा हुआ है वो किताब में वही हो और वही टू कॉपी उठा कर दे दे, थोड़ा बहुत तो चेंज करबे करेगा, उतनी तो दिमाग तो लगाना पड़ेगा। छः अप्रैल जब कह रहा था, छः अप्रैल का मतलब क्या है, सबसे पहला, तो सबसे पहला जस्ता मतलब क्या है, चंपारण से विपिन बिहारी, सेम नाम है। यहाँ ऑप्शन दिया, आप बताओ क्वेश्चन यहाँ जो दिया है इस क्वेश्चन, यही क्वेश्चन अगर आ जाए तो क्या कीजिएगा, है कि नहीं है, कैसे बनाइएगा, समझ रहे ना। यहाँ दे देगा कि चंपा चंपारण में सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी नमक सत्याग्रह से कौन कौन नेता सम्मिलित है, तो इनमें से कौन कौन नेता सम्मिलित है, ये वाला आप क्वेश्चन आ जाए तो क्या कीजिएगा, सबकी तैयारी कराऊंगा, ठीक है। पहले पहले पूरे पूरा एनालिसिस देख लीजिए, उसके बाद देखिए लास्ट में बता रहा हूँ कि प्लानिंग हम लोग का क्या है, इतनी ज़बरदस्त प्लानिंग बताऊंगा ना कि उसके बाद देखिएगा ये बीस दिनों में आप लोगों का पूरी तरह से खतरनाक तरीके से तैयारी हो जाएगा, ठीक है, है ना। पूना समझौता पर हस्ताक्षर कब किए गया। अब ये पूना समझौता पर पहली बात कि पूना समझौता के बारे में पता रहना चाहिए आप लोगों को, और ये हस्ताक्षर कब हो रहा है इसके बारे में मालूम रहना चाहिए। तो क्या है इसके बारे में आइए जानिए। यानी यहाँ पर देखिए ये पूरी कहानी पड़ी, पूरा कहानी पड़ी। गांधी जी के स्वास्थ्य की गिरावट होने के कारण मदन मोहन मालवीय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और उसके बाद से पुरुषोत्तम दास, श्री राजगोपालाचारी के प्रयत्न से 26 दिसंबर 1932 को पूना पैक्ट हुआ। 26 दिसंबर नहीं हुआ, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ठीक है ना, ये 24 सितंबर होगा। 24 सितंबर 1932 को पूना पैक्ट हुआ, जिसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने हरिजनों को पृथक निर्वाचन के लिए मांग को वापस ले लिया और है ना निर्वाचन को सिद्धांत को स्वीकार कर लिया। यह पैक्ट है ना किसके मध्य हुआ था, तो गांधी जी और भीमराव अंबेडकर के मध्य हुआ था। कब होता है, तो चौबीस सितंबर, छब्बीस दिया हुआ है एक्चुअली में चौबीस होगा, डेट थोड़ा सा गलती दिया यहाँ, जैसे चौबीस दिया ना वही होगा आंसर, ठीक है। तो चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को, ठीक है, चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ। ऐसे भी उन्नीस सौ बत्तीस दूसरा में तो है नहीं, चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस, ठीक है, तो यही हो जाएगा। आगे जी किसके, गांधी जी और भीमराव अंबेडकर समझ आएंगे उनके बीच में। आगे आइए अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार का नेतृत्व किसने किया। तो बिहार का नेतृत्व, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, मोस्टली बच्चे को पता रहता है, है ना, रेयर कुछ किसी को नहीं पता। मेरा बताने का मतलब क्या है कि ये नहीं है कि पता है कि नहीं पता, मैं कह रहा हूँ कि कहाँ से आ रहा है ये क्वेश्चन, मैं इस बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो आसान है, ये कहिए कि भाई इसको तो पता ही है, लेकिन पता है उसे मतलब नहीं है, कहाँ से आ रहा है इसको देखिए। यहाँ देखिए सेम क्वेश्चन, ये देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, अठारह अठारह सौ सत्तावन क्रांति के दौरान बिहार के क्रांतिकारी नेता कौन थे, ये साठ से बासठ में बीपीएससी में पूछा गया था। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठा के आप सभी को चिपका दिया, ऑप्शन नंबर बी बाबू कुंवर सिंह।
दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? बीपीएससी में जो पुराना क्वेश्चन आया था उसी को देख के चिपका दिया है आप लोग एग्जाम में, ठीक है, आ गया। तो देख रहे हो ये क्वेश्चन जो है ना, अब यहाँ जैसे बीपीएससी है, यही मैं क्वेश्चन आप लोगों को बोल रहा हूँ कि मैं तैयारी कराऊंगा और बहुत जल्द कराऊंगा। ज्योग्राफी का तो सेशन मैं बहुत जल्द शुरू कर दूंगा और इसके साथ साथ हमको लग रहा है कि हिस्ट्री का भी शुरू कर दूंगा, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और वैसे वैसे क्वेश्चन जो देख कर चक्कर आगे आइए। एक और क्वेश्चन के बारे में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हुआ था जब बच्चे आए थे, है ना, तो, तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा था उस समय, तो उस क्वेश्चन का भी इसमें आंसर मिलेगा आप लोगों को, देख कर एकदम चकरा जाइएगा कि कहाँ से उसका आंसर आ गया, ठीक है ना। यहाँ देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में चंपारण समस्या पर चर्चा का विषय बना, मतलब किस अधिवेशन में, कौन से अधिवेशन में चंपारण के बारे में जो राजकुमार शुक्ला जी गए हुए थे, तो वो किस अधिवेशन में भेंट किए हुए थे और अपनी बात को वहाँ पर मुद्दा पर रखे, है ना। तो किस अधिवेशन में रखे थे, तो यहाँ पर जिनका क्वेश्चन उन्होंने लिखा हुआ है उन्नीस सौ सोलह लखनऊ के अधिवेशन में। अब देखिए ये सही है कि गलत है, इसको हम लोग चेक करते हैं, फैक्ट चेक करते हैं। आइए यहाँ पर देखिए वही किताब के क्वेश्चन का, यहाँ देखिए यहाँ पर लिखा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में पटना विश्वविद्यालय है ना विधेयक चंपारण नील है, जो नील वाली जो समस्या थी और रैयतों के संबंध में प्रस्ताव पेश किया और गांधी जी को शुक्ला जी के साथ चंपारण आने के लिए आमंत्रित किया। किसमें भैया? तो ऑप्शन नंबर ए लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह, ठीक है, है कि नहीं? तो इनमें इसमें दिया नहीं था, तो इन्होंने लिखा भी है कि उन्नीस सौ सोलह और ऑप्शन नंबर ई, तो शायद इनका सही है, है कि नहीं है? और आंसर के हिसाब से आपको क्या लग रहा है, सही है कि नहीं सही है? सही लिखे हैं, ठीक है। आगे आ जाइए, आइए और सब दिखाते हैं क्वेश्चन को। मशहूर नारा इनकलाब किसने दिया? अब बताइए, इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन हो गए थे, ठीक है, कि भैया इसमें क्या होगा। अब इनकलाब नारा जो है कोई मार दिया था चंद्रशेखर आजाद, कोई मारा था ना हकीम अजमल खान, मोस्टली बच्चे ये मारे थे मोस्टली, है ना। ये जो इनका जो है लगाए हसरत मोहानी, कैसे लगाए हैं देखिए मैं बता रहा हूँ कैसे लगाए। जब हम क्लास में हम लोग पढ़ाते हैं तो क्लास का ही ये एट क्लास का जाइएगा है ना, इतिहास में खोलिएगा चैप्टर, शायद चैप्टर अभी ध्यान नहीं आ रहा, लेकिन एट क्लास में ये एट क्लास का ही इतिहास का उसका मतलब स्क्रीनशॉट निकाला हूँ, उसमें दिया हुआ है इनकलाब जिंदाबाद एक नारा, ठीक है ना, क्रांति नारे, ठीक है। अब ये बताइए अगर किताब में दिया हुआ इनकलाब जिंदाबाद नारा, तो जाहिर सी बात है क्लास के बच्चे पूछेंगे कि, कि सर बताइए ये किसने दिया था। जैसे यहाँ पर लिखा है, है ना, यहाँ पर लिखा है कि अल्लामा इकबाल ने दिया सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान है हमारा। पटना के बिस्मिल बिस्मिल अजीमाबाद ने लिखा सर पड़ोसी के तमन अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में। अब ये दो को जब लिखा है यहाँ पर, दो को नारा लिखा है, तो तीसरा जो नारा सबसे ऊपर में दिया है इनकलाब जिंदाबाद, तो क्लास के बच्चे पूछेंगे नहीं पूछेंगे, उसी समय बताया गया था कि हसरत मोहानी इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिए थे। या आप ही टीचर की अगर तैयारी कर रहे हैं, टीचर बनने वाले हैं, तो किताब में जो चीज़ें लिखी गई है, अगर मान के चलिए कि बाय the way उसका नाम नहीं लिखा है, तो आपका कर्तव्य बनता है कि उसको ढूंढ के लिखें। और ऐसा बहुत सारा मिलता है जिसका नाम नहीं लिखा रहता है ना, तो ढूंढना पड़ता है, ढूंढ के आपको वहाँ पर नोट करना पड़ता है, ताकि जब ये दिया है तो एग्जाम में पूछने की संभावना एकदम प्रबल है। अब ये आ चुका है तो क्या नहीं ये अल्लामा इकबाल वाला सारे जहाँ से अच्छा नहीं पूछ सकता है? पूछ सकता है, बिल्कुल पूछ सकता है भैया। ये सरपरोशी की तमन्ना नहीं पूछ सकता है, बिस्मिल अजीमाबाद लिखे थे। इसी तरह से रिलेटेड बहुत मतलब क्वेश्चन आएगा जो हम लोग सेट शुरू करेंगे लोग, जिसमें बहुत ज़बरदस्त तरीके से बताया जाएगा। जो क्वेश्चन पूछा है उसे आगे पीछे भी करके पढ़ा जाएगा कि उसे आगे क्या आने की संभावना हो सकती है, उससे पीछे क्या आने की संभावना हो सकती है, और पूरा फुल टॉपिक टॉपिक पूरी पढ़ा जाएगा एकदम कहानी की तरह, है ना। कम समय में उसको बेहतर तरीका करा दूंगा, मेहनत ज़्यादा लगेगा लेकिन तैयारी करा दूंगा, इतनी तो गारंटी है, ठीक है। आ जाइए, ठीक है, यहाँ पर ये झारखंड क्षेत्र में उलगुलान उलगुलान विद्रोह के नायक था। अब ये उलगुलान नाम जो है ना, उलगुलान जो बिरसा उलगुलान जो विद्रोह जो है, ये किस विद्रोह का दूसरा नाम है, ये यहाँ पर ये इसका आंसर आपको दिखेगा। यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिएगा तो लिखा हुआ है बिरसा मुंडा उलगुलान, यानी कि महाहलचल। उलगुलान के एक और नाम महाहलचल, ठीक है। इस विद्रोह को किस नाम से जाना जाता है, तो उलगुलान उलगुलान विद्रोह किसने किया था भैया, तो किसने किया था, बिरसा मुंडा ने। किसने किया था, बिरसा मुंडा, ठीक है है ना। अब यहाँ लिखा एक और लिखा बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे, आनंद पांडे। अब ये जब पढ़ाऊंगा तो वो बताऊंगा, इसी तरह का चीज़ें मैं बोल रहा हूँ ना, इतनी ज़बरदस्त तरीका आएगा ना क्वेश्चन आप लोग का जब चलेगा और उसमें जो टॉपिक चलेगा, थ्योरी क्लास भी चलेगा एकदम लॉन्ग, पूरे उसमें कि चैप्टर को एकदम डिटेल से कहानी की तरह समझाऊंगा, एक एक पॉइंट को, एक एक ईस्वी को, एक एक सन को, एक एक बात को, क्योंकि कर क्या रहा है ना बीपीएससी एग्जाम के जो क्वेश्चन दे रहा है ना, क्वेश्चन क्वेश्चन क्या कर रहा है, उठा के दे दे रहा है कहानी में से, कहानी में से उठा के टपका के दे रहा है, लीजिए बनाइए, समझ रहे ना, उसी तरह कर रहा है। जैसे दो एग्जामों का जो क्वेश्चन मैं देखा हूँ तो उसी तरह का लग रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कौन हो जाएगा भैया, उलगुलान की कौन से मिल जाएगा, बिरसा मुंडा, ठीक है, इन्होंने ठीक लगा है। आगे जाइए, अब यहाँ एक दे दिया अप्रैल, इसका क्वेश्चन नहीं मिल रहा, ठीक है, अप्रैल थीसिस वाला, अप्रैल थीसिस वाला शायद क्वेश्चन होगा आगे, है ना, क्वेश्चन था इसका भी, तो जब क्वेश्चन आएगा उसको बताऊंगा। यहाँ दे ही दिया लेनिन का, या क्वेश्चन उल्टा हो गया, ठीक है। तो ये यहाँ क्वेश्चन देखिए, लेनिन का जो अप्रैल थीसिस है ये किस किन मुद्दों पर मतलब ये चर्चा कर रहा था, तो इनका मुद्दा देखिएगा तो टेंथ क्लास के शायद टेंथ क्लास के इतिहास में था, टेंथ क्लास के इतिहास में या बोल्शेविक जो क्रांति होती है उन्नीस सौ सत्रह के आसपास में एक बोल्शेविक क्रांति होती है, उस क्रांति के बाद है ना उसमें एक कार्यक्रम स्पष्ट किया गया जिसको कहा गया अप्रैल थीसिस। इसका लेनिन किया था। लेनिन का मुख्य मुद्दा क्या था, तीन बातों पर नारा दिया, तीन बातों पर मेन फोकस दिया, भूमि पर, शांति पर और रोटी पर। मतलब भूमि से जमीन से रिलेटेड बातें और शांति से और रोटी। और जब आगे पढ़िएगा ना इसी को, है ना, देखिए पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्रह को हुआ था, है ना, इसी को बोल्शेविक क्रांति भी कहा जाता है, अक्टूबर क्रांति भी कहा जाता है, ठीक है। तो जब आगे पढ़िएगा ना पूरी कहानी में सारी बातें समझ आ जाएगी कि किन किन मुद्दों पर चर्चा किया गया था, कि कौन कौन से मुद्दे चर्चा था, कि शांति के लिए बात किया गया था, कृषक के लिए बात किया गया था, बैंकों के राष्ट्रीयकरण के लिए बात किया गया था, किन किन मुद्दों की बात किया था, वो सारी चीज़ें आपको समझ आ जाएगा जब उस पूरी कहानी को पढ़ा जाएगा। टॉपिक दिया हुआ है उस कहानी को जब पढ़ा जाएगा तो उसमें सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ दिया हुआ यंग इटली नामक के गुप्त संगठन का स्थापना किसने किया, तो यंग इटली की स्थापना किसने किया, और एक और है यंग इटली के साथ साथ यंग यूरोप भी है। देखिए यंग इटली की स्थापना मेजनी किया था, ये कहाँ है, तो टेंथ क्लास में सीधे सीधे खड़े ये है ना, यहाँ पर देखिएगा तो मेजनी चचा का फोटो भी दिया हुआ है, देख लीजिए, है कि नहीं। ये मेजनी का कब 1831 ईस्वी में यंग इटली, और वही पूछता है यंग यूरोप का, यहाँ देखिए यंग यूरोप का 1834 में यंग यूरोप का, 1834 में यंग यूरोप और 1831 में यंग इटली, ठीक है, समझ रहे ना। ये मेजनी चचा जो है इसकी स्थापना कर रहे हैं, समझ आ गया। तो ये किताब में हूबहू दिया हुआ है, ये टॉपिक जो है ना पूरी तरह से दिया हुआ, और ये सारे टॉपिक का आएगा, तैयारी होगा। अब ये क्वेश्चन जो है ना, यहाँ देखिए उल्टा हो गया, ठीक है। यहाँ पहले क्वेश्चन को देखिए, लिखा हुआ कार्डिंग शब्द का क्या मतलब होता है, और किताब में देखो एकदम खड़े खड़े कार्डिंग शब्द का मतलब दिया था। पहले कार्डिंग आ जाइए, कार्डिंग का मतलब समझिए, यहाँ देखिए, यहाँ आ जाइए, कार्डिंग का मतलब समझिए, कार्डिंग वह प्रक्रिया जिसमें कपास और ऊन आदि रेशों को कताई के लिए तैयार किया जाता है। यही हूबहू लाइन में दे दिया था, एग्जाम में छाप दिया था। लीजिए, जैसे लग रहा था कि, कि यहीं से क्वेश्चन उठाया, और ये लग नहीं रहा था यहीं से क्वेश्चन उठेबे किया, क्योंकि वो किताब का है, बिहार बोर्ड की किताब का है, एनसीईआरटी किताब का है, है ना। ये सब जो इतिहास किताब चलता है बिहार बोर्ड में और एनसीईआरटी में, उस किताब का लाइन है, तो किताबें में से उठेबे किया। वह प्रक्रिया जिसमें कपास और उनकी कताई की जाती है, वही लाइन उठा दिया, आंसर ऑप्शन वही दे दिया। सेम कार्डिंग का मतलब क्या होता है। आज ही अगला यहाँ देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ में है ना कितने अनुच्छेद है, कितने अनुच्छेद और अध्याय, ये अनुच्छेद के बारे में किताब में हूबहू दिया हुआ था, शायद नाइन्थ क्लास की किताब में है, नाइन्थ क्लास का, ये नाइन्थ क्लास का पेज नंबर ढूंढ के उसको बता दूंगा, अगर कमेंट कीजिएगा तो वो भी पता चल जाएगा। यहाँ देखिएगा तो कितने धारा है, यानी तो एक सौ ग्यारह को धारा है, वही बात कर रहा था कितनी धारा है भैया, तो सिंपल देखिएगा तो किसी में एक सौ ग्यारह नहीं मिल रहा था, यही पता एक सौ ग्यारह ऑप्शन, ठीक है, मैच कर गया आपका। आगे आ जाइए, है ना, आगे आ जाइए, और भी सारे क्वेश्चन को देखा जाएगा, एक एक क्वेश्चन का एनालिसिस किया जाएगा, एक भी क्वेश्चन को नहीं छोड़ा जाएगा, जहां तक हो पाएगा सब क्वेश्चन को बताने की कोशिश करूंगा। और लास्ट में बताऊंगा इसकी प्लानिंग कैसे तैयारी, मतलब फुल प्लानिंग क्या होगा हम लोग को इतिहास की तैयारी करने का। और ज्योग्राफी में जैसे आप लोगों ने मेरे वीडियो को बहुत ज़्यादा आप लोगों ने प्यार दिया और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर किया, बहुत तेज़ी से वायरल हुआ वीडियो, ठीक है। तो इतिहास का मैं वादा किया था और आप सभी ने बहुत बार कमेंट किया था, मेरे पर्सनल व्हाट्सएप नंबर पर भी लगातार मैसेज आ रहे हैं कि ना कि हिस्ट्री का जल्दी लाइए, एनालिसिस लाइए। तो तीन चार दिन हुआ ही ज्योग्राफी का लाए हुए, तो दो तीन दिन के अंदर में इसको ला पाना थोड़ा सा मुश्किल था मेरे लिए, क्योंकि समय बहुत कम रहता है, समझ ना। जो क्लास इंस्टीट्यूट चलते रहते हैं उसमें लगातार मेरा क्लास सेशन चलते रहता है बहुत ज़्यादा। तो फिर भी अब जो ये जो चल रहा है ना, ये टी आर ई टू का है, ठीक है, क्योंकि टी आर ई टू भी जरूरी है, दो को ही एग्जाम हुआ ही है, तो उस दोनों को ना देखेंगे तो फिर पता कैसे चलेगा, कंपेयर कैसे करेंगे कि, कि क्वेश्चन कैसे बदला और बदला तो कहाँ से फिर टॉपिक गया, ठीक है। तो दोनों का एनालिसिस किया जाएगा। अब रह गया थ्री का, बोलिएगा कि कब लाइएगा, थ्री का भाई साहब लोग रिक्वेस्ट रहेगा कि संडे तक इंतजार कर लीजिए लोग, आज से फ्राइडे हो गया, दो दिन एक दिन का वेट समय दीजिए हमको। संडे का एक्चुअली मेरा छुट्टी रहेगा, आराम से बैठे रहूँगा, पूरा दिन भर उसको ढूंढूंगा, ढूंढ ढूंढ के आपके लिए बनाकर उसको वीडियो अपलोड कर दूंगा। तब तक हम लोग जो ज्योग्राफी का सेशन चल रहा है उस पर भिड़ा जाए और ज्योग्राफी को कंप्लीट किया जाए, जो थ्योरी क्लास चल रहा है उसको कंप्लीट किया जाए, ठीक है। जो ज्योग्राफी लिया होगा उसको कंटिन्यू करते रहिए, और इतिहास भी है, जो हिस्ट्री भी है, इसका भी मैं शुरू कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो थ्योरी क्लास करते रहिए, विश्वास हो गया होगा तो कम से कम थ्योरी क्लास करते रहिए, जो मैं शुरू जो कर दूंगा, ज्योग्राफी तो चल ही रहा है, हिस्ट्री भी शुरू कर दूंगा, है ना। बाकी सारी चीज़ मेरे पे छोड़िए, मैं कराऊंगा, सबको कराऊंगा, ठीक है। तो यहाँ ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जो है, यह ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जो है, इसको समझिए, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन को कहाँ दिया ब्रेटन वुड्स सम्मेलन, तो दसवीं क्लास के इतिहास उठाइएगा, लास्ट में वहाँ पर देखिएगा तो चैप्टर में वहाँ दसवीं क्लास के इतिहास में ही पूरी कहानी यहाँ पर दिया है ब्रेटन बेस सम्मेलन की। ये पूरी कहानी को जो पढ़िएगा ना तो पूरी कहानी इसमें स्पष्ट रूप से आपको समझ आ जाएगा कि किन मुद्दे पर बात की गई, कहाँ से बात की गई। तो ये ब्रेटन बेस सम्मेलन वाला पूरा सीधा सीधा आपका आंसर दिख जाएगा, किधर किधर से बात किया गया। पूरी कहानी को एक बार पढ़ के नहीं मन करेगा तो आपका वीडियो यहीं पर वीडियो को पॉज कीजिएगा, लीजिए जूम कर दे रहा हूँ, आप पढ़ लीजिएगा, आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। आगे आ जाइए, यहाँ पर देखिए 1917 ईस्वी में कलकत्ता का प्रथम जूट मिल की स्थापना किसने किया। अब ये जो क्वेश्चन दिया हुआ ना, ये क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का भी आंसर में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन था, लेकिन ये क्वेश्चन का आंसर हूबहू किताब में खड़े दे दिया है। ये भी किस किताब में है, तो बिहार बोर्ड की ही किताब में। इधर आइए, है ना, जूट मिल की बात कर रहा है, किसने किया, तो यहाँ देखिए उन्नीस सौ सत्रह में कलकत्ता के देश में जूट मिल के, है ना, के मिल के मारवाड़ी व्यवसायी हुकुम चंद, कौन है भैया, तो हुकुम चंद। बस इतना ही जानिए, आगे बहुत सारी चीज़ें जब पढ़ाऊंगा तो उसको डिटेल में पढ़ाऊंगा। हुकुम चंद लीजिए, सेठ हुकुम चंद मारवाड़ी थे, लीजिए आगे जूट का उन्नीस सौ सत्रह में। और भी इसमें जो यहाँ जो है ना, जितना भी चीज़ लिखा है ना, इस सब चीज़ के बारे में पढ़ा जाएगा, एक भी नहीं चीज़ छोड़ना। बस दिखा इसलिए रहा हूँ कि आपने कहा था कि एनालिसिस करके दिखाइए, है ना, कि कहाँ से क्वेश्चन आया हुआ, ठीक है। बहुत एक बच्चे तो मैसेज किया हुआ था कि बहुत सारे का लोग का तो हालत ख़राब हो जा रहा है एनालिसिस लाने में, कि कोई नहीं ला रहा है, है ना। तो मैं उनसे बोला था कि हमको समय दीजिए, खोज के लाऊंगा, है ना। 48 क्वेश्चन है ना, तो 48 क्वेश्चन में से 45 प्लस क्वेश्चन का मैं एनालिसिस करके दिखा दूंगा। दो तीन क्वेश्चन जो होता है ना वो छूट जाता है। देखो जितना इसमें क्वेश्चन अगर छूट भी जाएगा ना, वो भी क्वेश्चन का आंसर पता रहता है और पता रहता है कि किस कहाँ से वो उसका दिया हुआ है, लेकिन ढूंढने में थोड़ी समय की कमी हो जाती है। जब वो टॉपिक पूरा पढ़ा जाएगा ना तो एक भी नहीं छूटेगा, पूरा का पूरा समझ आ जाएगा, एक एक क्वेश्चन के बारे में आप जान जाइएगा, ठीक है। यहाँ जी कौन सी यूरोपीय देशों में भौगोलिक खोजों को प्रारंभ किया और अमेरिका, एशिया, अफ्रीका औपनिवेशीकरण का प्रभाव हुआ। मतलब सबसे पहले जगह का भौगोलिक खोजों के बारे में शुरू किया, और बाद से बाकी सब आने लगा लो। तो कौन किया था, ये पुर्तगाल स्पेन किया था कि कौन किया था भैया? आज ये यहाँ पर ये भी आपके नाइन्थ क्लास में ही मिल जाएगा, बिहार बोर्ड में ही। यहाँ देखिएगा तो लिखा है भौगोलिक खोजों का प्रारंभ करने वाला देश स्पेन और पुर्तगाल, बस इतना ही काफ़ी है, है ना, स्पेन और पुर्तगाल समझ आ गया। आगे आ जाइए, प्रारंभिक भौगोलिक खोजों का परंपरागत मत क्या है? तो ये भौगोलिक खोजों से सिंपल भौगोलिक खोजों के बाद है ना क्या चीज़ें आप परिवर्तन देखने के लिए मिला, या उससे भौगोलिक खोजों के बाद क्या उसका परिणाम निकला, परिणाम पूछ रहा है तो यहाँ जी भौगोलिक खोजों का परिणाम देखिए, है ना, यहाँ सारा चीज़ मिल जाएगा। ईसाई धर्म का प्रचार से लेके सब चीज़, औपनिवेशिकरण से लेकर सब चीज़, आर्थिक कारण से लेकर सारा चीज़ हो जाएगा। ये नया जगह खोज हो गया, धर्म का प्रचार हो गया, सारा आंसर इसी में आ जाएगा, ठीक है, सारी कहानी इसी में दिया। अब ये देखिए बेस्ट बोस्टन टी पार्टी की घटना कब हुई, और यहाँ देखो सत्रह सौ तिहत्तर लिखा हुआ ना, सत्रह सौ तिहत्तर। और देखो ताजुब की बात की थी, इसके आंसर देखो तब आप लोगों को माथा चकरा जाएगा। देखिए कैसे आंसरों में दिन नहीं लिखा है, सिर्फ सन लिखा हुआ है किताब में, किताब के अंदर। यहाँ देखिए, है ना, किताब में देखिए कब लिखा है? सत्रह सौ तिहत्तर। जब मैं पढ़ा रहा था बच्चों को तो उस समय मैं अपने से डेट बताया था कि सोलह दिसंबर, तो कोई बच्चा लिखा होगा कि सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर में ये बोस्टन टी पार्टी वाली घटना हुई थी। तो देखो दिन नहीं दिया हुआ सोलह दिसंबर, मतलब डेट नहीं दिया हुआ, खाली दिया है कि सन बताइए क्वेश्चन वो में का है, तो किताबों में वही दिया था। लो मैं बोलता हूँ ना, जो किताब में दिया रहता है हूबहू वैसे ही टांग के लेके आ जाता है, ठीक है सॉरी ना। तो ये देखो सन इसी में दिया, ये नहीं बोला है कि डेट के साथ, यहाँ डेट कहीं भी नहीं दिया कि सोलह दिसंबर चाहे पंद्रह दिसंबर, है ना। चाहता तो और इसको हार्ड कर सकता था क्वेश्चन को, कर देता सोलह दिसंबर, उसके बाद से यहाँ बारह दिसंबर, सब सत्रह सौ तिहत्तर सत्रह तिहत्तर कर देता और हार्ड देता क्वेश्चन, है कि नहीं है। तो क्वेश्चन के देखिए जैसी किताब में दिया वैसे उठा के छाप दिया है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। तो देखिए ये भी किताबें का है, नाइन्थ क्लास का ही है, ठीक है। और जब उस समय मैं बताया होगा तो उसका डेट लिखवाया होगा, ठीक है, तो नोट किया है लो, ठीक है। आगे आ जाइए, अमेरिकी स्वतंत्रता की उद्घोषणा किसने लिखी। अब ये देखिए, जब क्वेश्चन में क्लास में बच्चों को याद करा रहा था ना, तो उसमें मतलब मतलब एक ट्रिक्स याद करा था कि जेब फाड़ के दे दिया, जेब फाड़ के स्वतंत्रता दे दिया। अब जेब फाड़ के दे दिया कैसे, मतलब ऐसे ही बच्चों को है ना थोड़ा सा मजाकिया तौर पर याद कराया जाता ताकि क्वेश्चन को दिमाग में लोड हो जाए। और ये छोटे छोटे जो नाइन्थ क्लास का जो है ना ये टॉपिक शायद नाइन्थ क्लास का ही है, तो नाइन्थ क्लास के मेरे क्लास के बच्चों से पूछेगा ना तो बेधड़क बता देगा आंसर, क्योंकि इतना मतलब डिटेल में बच्चों को बताया था। तो जेब फाड़ दिया यानी जेफरसन, जेब फाड़ दिया उसी से जेफरसन। आइए इसके आंसर कहाँ लिखा देखो यहाँ पे आप लोग देखिए, यहाँ पर देखिए चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को फिलाडेल्फिया की दूसरा महाद्वीपीय सम्मेलन, इसमें थॉमस जेफरसन द्वारा स्वतंत्रता का स्वतंत्रता की घोषणा पत्र दे दिया गया था। यही जेफरसन जो है मतलब जेब फाड़ा दे दिया कि ले जाओ स्वतंत्रता, ले जाओ, सब हल्ला किया सब अमेरिका वाला, ले जाओ स्वतंत्रता, तुम लोग स्वतंत्र हो गया, ठीक है। और उस पर पूरी कहानी उसको बताते आया हूँ, पूरी कहानी उसमें कहानी बहुत ज़बरदस्त तरीका से बच्चों को कहानी की तरह उसमें कुछ कुछ ऐसे ऐसे जोड़ जोड़ के डिटेल में याद कराऊँ ताकि क्वेश्चन को भूले नहीं, समझ ना। ये जो क्वेश्चन है ना बेधड़क छोटे बच्चे बना देंगे ये क्वेश्चन का आंसर जो जानते रहेंगे। अब आप लोग मान के चलिए बहुत सारे बच्चे एक बार किताब को नहीं देखे होंगे तो उनके लिए तो बहुत न्यू क्वेश्चन आएगा, लगेगा अजीब बात हो गया भैया, कौन स्वतंत्रता की घोषणा किया था, तो जेफरसन ने किया था। डेट अगर पूछ देता तब क्या करते, ये जो डेट दिया हुआ है तब क्या पूछते। और इसी डेट को अमेरिका की स्वतंत्रता दिवस मनाया था चार जुलाई को, याद रखिएगा। और कारण है उसी का, यही यही कारण है कि जो दूसरा सम्मेलन हुआ था, जिस दूसरे सम्मेलन में जो ये स्वतंत्रता की घोषणा किया था जेफरसन, उसके बाद से उसी डेट को स्वतंत्रता दिवस मनाया। जैसे हम लोग कैसे पंद्रह अगस्त को मनाते लोग, अमेरिका चार जुलाई को मनाता है। पूरी कहानी इसमें समझाते जब क्लास में बच्चों को पढ़ाया गया तो बहुत डिटेल में समझाया गया था, ठीक है। आगे जी, फ्रांस की क्रांति से संबंधित बुद्धिजीवी थे, तो फ्रांस की क्रांति से, अब ये देखिए इस क्वेश्चन का भी आंसर हूबहू किताब में दिया हुआ है, समझ ना। और ये ये कंपटीशन का जो तैयारी कर रहा था लो बच्चा, वो जो आया था लो, तो उनके लिए जो बता रहा था तो उसमें डिटेल से पूरी कहानी समझा रहा था, है ना। जी फ्रांस की क्रांति वाला यहाँ पर आइए, है ना, यहाँ देखिए किनका किनका नाम दिया है, इसको देखिए नाम देखिए, मोंटेस्क्यू मिलेगा, वोल्टेयर मिलेगा और रूसो मिलेगा, ठीक है। वोल्टेयर क्या किए थे, मोंटेस्क्यू क्या किए थे, रूसो क्या किए थे, पूरी कहानी आगे इसमें डिटेल में दिया गया है। जब उस टॉपिक को बात किया जाएगा तो उसमें कहानी को मैं बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपको समझाऊंगा। तो वोल्टेयर है, रूसो है, सब हेलो है ना, टोटल तीनों का तीनों हेलो, ठीक है। आज ये आगे आइए, एक भी नहीं छोड़ा जाएगा, सबका ऑपरेशन किया जाएगा। इधर आइए, यहाँ लिखा है ग्रेट डिप्रेशन, है ना, डिप्रेशन यानी महामंदी, महामंदी का महामंदी वर्ड मिल गया, किससे संबंधित, आर्थिक, धार्मिक या सामाजिक, किससे संबंधित है, महामंदी वर्ड मिल गया ना। आ जाइए महामंदी को टांग लाइए, लीजिए पूरा महामंदी वर्ड में आ गया, लीजिए महामंदी किससे संबंधित है, तो आर्थिक महामंदी, आर्थिक संबंधी है, आ गया आंसर यहाँ आ जाइए, है ना, ये धड़ाक से हमारी आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन आइए, ब्रिटिश काल में भारतीय हस्तलिपि उद्योग का पतन का कारण क्या था? तो भारत में हस्तलिपि का पतन क्यों हो रहा था, ये तो पूरी कहानी है, जबरदस्त कहानी है क्योंकि भारत में उद्योग धंधा पर धीरे धीरे हालत खराब होने लगा, बड़े बड़े मशीनें बैठा दिया अंग्रेजों ने, बहुत पूरी डिटेल में कहानी दी हुआ है। उस पूरे डिटेल को यहाँ कहानी पढ़िएगा ना तो पूरी कहानी आप पढ़िएगा तो समझ आ जाएगा किन किन कारणों की वजह से भारतीय हस्तलिपि यानी कुटीर उद्योगों का जो है ना संतुलन क्या होगा, बिगड़ने लगा, है ना, धीरे धीरे खराब होने लगा, जो जो बाद में निऔद्योगिकरण की इसको नीति भी कहा जाता है। निऔद्योगिकरण मतलब होता है कि उद्योग धंधा खत्म हो जाना और लोग मजबूर हो जाते हैं खेती करने के लिए, उसी को बोला जाता है निऔद्योगिकरण, यानी उद्योग धंधा खत्म हो गया। इंग्लैंड के मशीनों का इस कारण अंग्रेजी में भारत के प्रति एक निऔद्योगिकरण की नीति ला दिया, यानी कि भारतीय उद्योग धंधा का है ना हस्त हस्त जो लिपि थी, यानी कि छोटे छोटे कुटीर उद्योग थे या हस्तलिपि थी, उस वो जो पतन होने लगे, धीरे धीरे बर्बाद होने लगे, इन सभी कारणों से ये बर्बाद होने लगा, ठीक है। हाँ जी, पूरी कहानी इसमें पढ़िएगा ना तो पूरा कहानी समझ आ जाएगा, हर चीज़ इसमें मिलेगा, एक भी ऐसा चीज़ नहीं है जो आप लोग को ना मिले। आज ये औपनिवेशिक शासन ने भारत में कौन सी राजस्व प्रणाली लागू किया? तो देखो अंग्रेज जो थे, ये तो बहुत सारे बच्चे जानते हैं कि कौन सा प्रणाली लागू हुआ था, है ना। अगर इसमें क्वेश्चन को और हार्ड करना रहता ना तो भाई साहब ये क्या करता लो, ये पूछता कि बिहार में कौन सा राजस्व प्रणाली लागू हुआ था, तब मजा आता क्वेश्चन का। ये तो कुछ नहीं, ये तो बहुत ईजी दे दिया है क्वेश्चन। मजा तब आता जब पूछ देता बिहार में कौन सा लागू हुआ, पंजाब में कौन सा लागू हुआ था, है कि नहीं, दक्षिण साइड में कौन सा लागू हुआ था, तब मजा आता क्वेश्चन का। तब उसमें आप बताते कि महालवाड़ी है कि रैयतवाड़ी है कि कौन सा है, स्थायी बंधु है। ये तो क्वेश्चन बहुत ईजी पूछ दिया। ये तो तीनों कर रहा है कि राजस्व का तीनों व्यवस्था था और तीनों के बारे में डिटेल से कहानी पढ़ा और ये खुद क्वेश्चनों दिया। जैसे मान के चलो यहाँ एक क्वेश्चन लेके आया हूँ कि बिहार में कौन सा लागू हुआ था, ये रैयतवाड़ी था कि महालवाड़ी था, स्थायी क्वेश्चन ये वाला इसको देना चाहिए था, ठीक है। वो तो ईजी दे दिए, वो तो तीन हो जाएगा। जब स्थायी रैयतवाड़ी महालवाड़ी दिया है ऑप्शन में तो जाहिर सी बात है इस बुक के अंदर इस तीनों के बारे में चर्चा डिटेल से किया गया, ठीक है, है ना। हालांकि ये सारे जगह मिल जाएगा। और वही बिरसा मुंडा वाला जो ऊपर दिखाया वही फिर से दिख गया, है ना। आगे जी ये अप्रैल थीसिस वाला तो हो ही गया। अब ये सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का अपना प्रसिद्ध उद्घोषणा किस जगह से दिया था? दिल्ली चलो का जो नारा था वो कहाँ से दिए सुभाष चंद्र बोस? तो यहाँ ये तो पूरी किताब में सुभाष चंद्र के बारे में पूरी डिटेल से पूरा कहानी इनके बारे में दिया हुआ है। यहाँ देखिएगा तो सिंगापुर में वो पहुंचे और वहीं से उन्होंने दिल्ली चलो का नारा दिया था, ठीक है। कहाँ से भैया? तो सिंगापुर से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है जी, यहाँ कर रहा है कांग्रेस में असहयोग आंदोलन चलाने के लिए पूरी तरह से संकल्प ले लिए, पारित कर दिए किस अधिवेशन में? तो किस अधिवेशन में भैया पारित किए? तो याद रहिए यहाँ पर आ जाइए पूरी कहानी। यहाँ पर देखिएगा तो पूरी कहानी मिल जाएगा कि दिसंबर उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस ने नागपुर में, नागपुर के अधिवेशन में जो कलकत्ता वाला अधिवेशन के प्रस्ताव में बात किया गया था, उसकी पुष्टि जो की गई थी, स्वशासन की जगह स्वराज्य का लक्ष्य जो उसको प्रस्तावित किया गया। मतलब कि उस समय कहा गया कि भैया कि हम लोग क्या करेंगे, लोग असहयोग आंदोलन को शुरू किया जाए, ठीक है। जहाँ पर देख सकते हैं कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ बीस में सितंबर में असहयोग आंदोलन चलाने के लिए, उसकी पुष्टि कब कर दी गई है, यानी कि पारित कब कर दिया रहा है, तो नागपुर कांग्रेस सत्र वाला में, नागपुर वाला जो सत्र हो रहा है उसमें पारित कर दिया गया कि संकल्प ले लिया गया कि भैया अब हम लोग जो है असहयोग आंदोलन चला लेंगे, ठीक है। आगे जी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में किस सत्र में महात्मा गांधी की अध्यक्षता की थी? तो गांधी जी की जब कहानी सुनाता हूँ ना, तो पूरी गांधी जी के जो असहयोग आंदोलन के बाद इनको जेल में डाल दिया गया था, और जब जेल में से जेल में से किसी तरह बहाना करके बाहर भागे, बाहर भागे तो भाग के क्या किए, पहले ही तुरंत कर दिए क्या, दो साल जेल में रहे, बाईस में पकड़ाए थे, दो साल जेल में रहे चौबीस में, और जेल से निकलने के बाद तुरंत ये क्या किए, कांग्रेस का अध्यक्षता कर दिए, ताकि पूरी देश के लोग जान जाए कि हम बाहर निकल चुके हैं, ठीक है। इसका आंसर देखिएगा तो इसका आंसर डायरेक्ट उसी तरह मिल जाएगा, है ना, सेम टू सेम उसी तरह मिल जाएगा। यहाँ देखिए तो लिखा हुआ है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने बेलगांव अधिवेशन में स्वराज्य पार्टी के नेता पुनः कांग्रेस में शामिल होकर इस अधिवेशन के अध्यक्षता किसने किया, गांधी जी ने किया, बेलगांव उन्नीस सौ चौबीस वाला। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है ये, गांधी जी के लिए प्रसिद्ध डांडी यात्रा को कौन सा आंदोलन कहा जाता है? तो नमक सत्याग्रह तो बहुत कोई जानता है। क्वेश्चन तब मजा आता कि पूछता कि भाई साहब की डांडी मार्च में कहाँ से कि, मतलब कब शुरू हुआ, कब खत्म हुआ, कितना समय लगा, कितना लोग उसके साथ में गया, कितना किलोमीटर का दूरी तय हुआ, कहाँ से गए थे, कहाँ तक गए थे, सर ये चीज़ें क्वेश्चन पूछता है, क्योंकि बीपीएससी में पूछा हुआ है। ऐसा नहीं है कि मैं जो जितने भी क्वेश्चन मैं बोल रहा हूँ ये क्वेश्चन अपने से बोल रहा हूँ, चाहे ये सारे क्वेश्चन बीपीएससी में पूछे गया, ठीक है। तो ये तो बहुत ही ईजी दिया है कि डांडी यात्रा किससे संबंधित है, तो नमक सत्याग्रह से संबंधित है, है ना। इसका भी आंसर मिल जाएगा पूरी कहानी। यहाँ डांडी मात्र डांडी यात्रा जो है किससे संबंधित है भैया, है ना, तो ये पूरा दिया हुआ है, किस कितने लोग के साथ गए, कहाँ से गए, किधर पहुँचे, है ना। डांडी यात्रा शुरू की है जो कि नमक कानून को तोड़ना था, ठीक है, है ना। यहाँ देखेंगे गांधी जी नमक उठा के यहाँ पर नमक कानून को तोड़ भी रहे हैं। अब ये अठारह सत्तावन क्रांति में जगदीशपुर के विद्रोह का नेतृत्व नेतृत्व किया, तो ये भी बहुत सारे बच्चे जानते हैं, जो कि ऊपर में बोला भी था और ऊपर वाला क्वेश्चन दिखा भी था कि ये अठारह सत्तावन की क्रांति में किसने नेतृत्व किया, तो हर कोई जानता है कि अठारह सत्तावन की क्रांति में बिहार से कोई थे तो बाबू कुंवर सिंह थे, इनका नाम तो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। पूरी कहानी पढ़ा जाएगा तो बहुत सारी चीज़ें इसमें डिटेल में हम लोगों को समझने को मिलेगा। ये भी एट क्लास का ही हिस्ट्री का पेज का है आप लोग का सामने पीडीएफ, ठीक है। अब ये फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने किया, ये भी इस ब्लॉक की भी स्थापना की बहुत सारे बच्चे जानते हैं कि सुभाष चंद्र बोस किए थे। इनकी भी कहानी देखिएगा तो यहाँ पूरी तरह से मिल जाए, किताब के अंदर का ही पीडीएफ का स्क्रीनशॉट है। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस जो है ना कांग्रेस से अलग हटके मतलब पृथक होकर फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कर दिए, है ना। क्या रीजन था अलग होने का, वो सारी चीज़ ना कि जो गांधी जी के जो खड़े हुए थे इलेक्शन में, उनके जो प्रत्याशी थे वो हार गए, है ना। इसी वजह से सीताराम क्या नाम था उनका, है ना, आगे चलिएगा तो यहाँ लिखा स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ठीक है। तो किसने बोला था? तो ये क्वेश्चन तो रटा रटाया क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछता है कि ये स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, है ना। तो ये बाल गंगाधर तिलक, आज इसका भी आंसर यहाँ मिल जाएगा आप सभी को सामने। यहाँ देखिएगा तो लिखा हुआ कि स्वराज्य और स्वदेशी का बहिष्कार का नारा दिया था किसने, मतलब वही स्वराज्य वाला स्वदेशी वाला, मतलब स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, वही बात हो गया, बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। आगे जी एक एक क्वेश्चन के एनालिसिस यहाँ तक आप लोग आए, बताइए कि आप लोग को आप लोग को लग रहा है कि नहीं लग रहा है कि क्वेश्चन को मैं पूरी तरह से ढूंढ ढूंढ के लेके आया हूँ और किन किन बुकों से मैं लेके आया हूँ, कौन कौन सा बुक पढ़ना पढ़ना चाहिए हम लोगों को, है ना, क्या ज़रूरी है और मैं किस तरह आप लोगों को यहाँ पर टॉपिक चलाने की कोशिश करूँगा, एमसीक्यू क्वेश्चन कहाँ से करा जाएगा कि सारे क्वेश्चन सारे जो टॉपिक है कवर हो जाए। कोशिश करना है कि अड़तालीस जो क्वेश्चन आएंगे इतिहास के उसमें पैंतालीस तक हम लोग पहुँच जाएँ लोग, इतना तक पहुंच जाएंगे लोग। और इतना तक पहुंच जाने का मतलब हो गया कि बहुत, देखो अड़तालीस में अड़तालीस तो कोई बना नहीं पाएगा। जब क्वेश्चन का अगर बीपीएससी चाह चाह दे कि भैया हम आप लोग से बनने नहीं देंगे, तो वो क्वेश्चन कुछ ऐसा दे देगा, दो तीन क्वेश्चन जो दिमाग पर से ऊपर उठ जाएगा, ठीक है। बड़े बड़े टीचर नहीं बना पाते हैं तो है ना, हम लोग आप लोग का तो बातें दूर है, है कि नहीं है। तो है ना, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिल जाएंगे जो आप लोग टीचर से नहीं हिल पाता है, है ना, बढ़िया बढ़िया टीचर से नहीं हिल पाता है, है ना, समझ रहे ना। हम लोग के ग्रुप में बहुत सारे ऐसे टीचर है लोग जिनसे क्वेश्चन पूछ दिया जाता है तो वो लोग से बनता नहीं है, है ना, जबकि इतिहास के ही टीचर है लोग। तो होता है ऐसा, जरूरी नहीं थोड़ी होता है कि सब क्वेश्चन बन ही जाएगा, लेकिन इतनी कन्फर्म है कि अड़तालीस में से लगभग पैंतालीस तक हम लोग पहुँच जाएंगे लोग, ठीक है। या आनंद मठ की रचना जो है किसने किया, तो आनंद मठ की रचना जो किसने किया, है ना, फिर वही क्वेश्चन आ गया दोबारा, आनंद मठ की रचना किसने किया भैया, तो यहाँ इसके अंदर देखेंगे तो आनंद मठ की जो बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा आनंद मठ की इस कथाकार की रचना किया गया। और ये जो जो कहानी लिखा गया तो वो किसके लिए था, तो सन्यासी विद्रोह पर लिखा गया था। आप लोग का आंसर समझ आ गया। अब आइए अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए क्वेश्चन इधर उधर होगा लेकिन सारे क्वेश्चन को हम लोग इसका एनालिसिस करके दिखाएंगे लोग, घबराना नहीं है। वीडियो आप लोगों के लिए जैसे भी बन रहा है आपके लिए अगर फ़ायदेमंद होगा, लग रहा होगा कि आपके काम के लिए है, तो कृपया आप लोग प्लीज़ कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा कि ठीक ठाक है एनालिसिस की नहीं है, या जो टी आर ई थ्री में जो है और कितना इंप्रूव करके इसको एनालिसिस किया जाए, या इसी तरह का टी आर ई थ्री भी ला दूँ जितना जल्दी हो सके, कृपया करके कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। और टी आर ई थ्री का भी चाहिए आप लोग का एनालिसिस ये पसंद आएगा तो कृपया कमेंट करके जरूर बोल दीजिएगा कि थ्री का भी कर दीजिए, तो मैं उसका भी कोशिश करूँगा जल्दी से कर दूँ, ठीक है। ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये वाला क्वेश्चन में तो मैंने बहुत सारे हमारे मित्र थे है ना जिन्होंने एग्जाम दिया था तो वो एकदम चकरा गए थे, ठीक है, है ना। तो ये अवध किसान सभा का जो है ये जो किसान सभा की स्थापना किसने किया था, अभी इसका क्वेश्चन का बोल रहा था ये क्वेश्चन कहाँ लिखा हुआ है, किस बुक में दिया हुआ है, कैसे इसको याद किया जाएगा, ये तो अंदाजे आदमी मारने के लिए मार दिया, सही हुआ कि गलती हुआ। यहाँ ये आपको मैं दिखा रहा हूँ कहाँ लिखा हुआ है, देखिए उत्तर प्रदेश के किसान, अवध मतलब उत्तर प्रदेश वही होता है, ठीक है, है ना। किसान आंदोलन उन्नीस सौ बीस ईस्वी के दशक में सर्वाधिक मजबूती बाबा रामचंद्र ने प्रदान किया। देखिए आप लोग सामने नाम क्वेश्चन में दे दिया है वो आंसर में, ठीक है। बाबा रामचंद्र प्रसाद क्या है भैया, बाबा रामचंद्र दास जी। दिख रहा है यही क्वेश्चन का, ये वाले क्वेश्चन का जो है ना सब कोई चकरा गया था कि कहाँ से बनाए, है ना। बहुत सारे बच्चे, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे नहीं जानते होंगे, है ना, सबको अगर कुछ ऐसे बच्चे थे जो नहीं जानते थे उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। आगे आ जाइए, ठीक है, अगला क्वेश्चन आ जाइए। भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नायक कौन कर रहा था? अभी देखिए उत्तर पश्चिम क्षेत्र में कौन कर रहा था, तो उत्तर पश्चिम क्षेत्र पाकिस्तान वाला क्षेत्र हो जाता है, ठीक है। तो वह खान अब्दुल गफ्फार खान जो है, इनको सीमांत गांधी है ना भी कहा जाता है, सॉरी ना, और बहुत सारे इनके नामों से फेमस है। लाल कुर्ती इनकी संगठन थी, ढेर सारा है, है ना, है ना। तो यहाँ देखिए इसका आंसर यहाँ पे ये उत्तर पश्चिम पश्चिम, अभी वहाँ उत्तर पश्चिम लिखा है, यहाँ पश्चिम उत्तर लिखा है, तो बदल थोड़ी गया, पश्चिम उत्तर बोले चाहे उत्तर पश्चिम बोलो, एक ही बात हुआ। नेतृत्व स्वयं वगैरह कौन कर रहा था, सेम टू सेम क्वेश्चन में उठा के दे दिया खान अब्दुल गफ्फार खान। अब कहिएगा भाई साहब ये क्वेश्चन आपको कहाँ से मिल गया, है ना, कि उठा के दे दिया है कि नहीं, पाँच वाला पकड़ाया सब ना बीस बीपीएससी सिटी वाला में से ना, है ना, कि देख रहे हो ना कैसे क्वेश्चन का हल कर दिया लो। अगर वाकई में क्वेश्चन को अगर आउट ना किया जाए तो इतना ज़्यादा कट ऑफ भी नहीं जाएगा, इतनी ज़्यादा कट ऑफ पहुँच जा रहा है, रीज़न उसका यही है कि क्वेश्चन आउट करा दे रहा है लो, ठीक है। और क्वेश्चन बताओ कि कब से उस न्यूज में आ रहा है कि भाई साहब वो बहुत पहले से क्वेश्चन आउट हो रहा है, बीपीएससी में पता नहीं पैंसठवीं छियासठवीं से पहले से भी क्वेश्चन आउट हो रहा है। बताइए जो बीपीएससी का ओरिजिनल जो एग्जाम होता है ये टीचर वाला छोड़ के, बताओ भाई साहब क्या कोई तैयारी करेगा सब वहाँ तक पहुँचेगा सब, इस तरह के हालात रहेगा तो बताइए। वो जहाँ से प्रिंट जहाँ से हो रहा है वहीं से गायब हो जा रहा है, बताइए, अद्भुत है। और ये अतुल प्रसाद जी के पास इन पर इल्ज़ाम लगा हुआ है और ना, पता नहीं सच में किए हैं कि नहीं किए हैं, अब वो तो जांच के विषय है। लेकिन अब आप सभी कमेंट करके बताइएगा कि क्या लगता है आपको, वो भी उसमें सम्मिलित थे कि नहीं सम्मिलित थे। मैं तो कुछ बोलूँगा नहीं क्योंकि बोलने का मतलब हो गया कि वो कंट्रोवर्शियल वर्ड हो जाएगा और, और होगा कि नहीं होगा वो जाँच में चल जाएगा आदमी, ठीक है। तो लेकिन आप बताइएगा कि आपको क्या लग रहा है कि वो इसमें सम्मिलित है कि नहीं सम्मिलित है। जिस तरह से उनकी रवैया थी ना, है ना, बहुत सारा उन पर शक जा रहा है। कारण क्या था, जब मेरे दोस्त एग्जाम दे के आए थे, बहुत सारे लोग हैं, है ना, बहुत सारे टीचर भी हैं जो स्कूल में पढ़ाते हैं, उन्होंने भी एग्जाम दिया था, ठीक है। तो वो लोग बता रहे थे, हम लोग भी न्यूज़ में देखे थे लोग कि क्या हुआ था कि शायद टीयर टू की कहानी जो था जिसमें एग्ज़ाम में शायद लेट हुआ था, एग्ज़ाम, एग्ज़ाम के शायद दूसरे स्टेट के जो बच्चे आने वाले थे उनके लिए स्पेशल टाइमिंग को लेट कर दिया गया था। इस, इस तरह की कुछ घटनाएं हुई थी। आपसे भी बताया था कि बताइए थोड़ा कमेंट करके इस तरह का, इस तरह कोई घटना हुआ था कि नहीं हुआ था, ठीक है। एग्ज़ाम को पहली बार किसी एग्ज़ाम में देखने के लिए मिला, सुनने के लिए मिला कि एग्ज़ाम से एक घंटा पहले टाइमिंग को चेंज कर दिया गया कि नहीं भैया टाइम बदल जा रहा है, चार पाँच घंटे बाद एग्ज़ाम होगा, क्योंकि कुछ अदर स्टेट वाले बच्चे जो है उनको आने की में असुविधा हो रही है। भाई साहब अदर स्टेट वाले आ रहे थे कि कुछ स्पेशल इनके बच्चे आ रहे थे, पता नहीं कौन से बच्चे आ रहे थे कि जिनके लिए एग्ज़ाम को थोड़ी सी डिले कर दिया गया, दो तीन घंटे चार घंटे डिले कर दिया, पता नहीं कितने घंटे डिले हुआ था।
अब वो किस बच्चे की बात हो रहा था, अब हो, हो रहा था जैसे कि इस बार वाला पकड़ाया लो ना बस में 200 कितने बच्चे बैठे हुए थे, शायद उन्हीं लोग को आने में ट्रैफिक में जाम हो गया होगा, इसीलिए डेट को चेंज कर दिया। भाई साहब जिससे मान के चलिए पैसा मोटा लिए हैं, तो अगर वो आने में ट्रैफिक में फंस गए हैं तो उसका उपाय क्या है? पैसा तो लौटाएंगे नहीं ना, क्या करेंगे उसको? एग्जाम में रद्द कर देते, एग्जाम को थोड़ा सा लेट कर देते, चार पाँच घंटे लेट कर देते। भाई साहब पहली बार मैं मतलब सुना कि भाई वो आके बोल रहा था सेंटर पर जाने के बाद एग्जाम का टाइमिंग बदल गया। ले ये क्या होता है भाई साहब? कभी भी ऐसे नहीं, हम लोग का लाइफ में तो कभी भी देखने के लिए नहीं मिला था कि सेंटर पर जाके एग्जाम का टाइमिंग बदल जाए, है ना, अचानक से तीन घंटे बाद चार घंटे बाद फिर से एग्जाम ले लिया जाए। क्या है भाई अजीब, मतलब कुछ बहुत सारे ऐसे थे। उसके बाद क्या हुआ ना कि हम लोग के घर के बगल में एक थे, वो सीनियर थे काफ़ी, वो इलेवन ट्वेल्थ वाले एग्जाम दिए थे। तो वो क्या थे ना कि हिंदी का जब मिला है ना तो हिंदी में फेल थे। वो बोले कि रिजल्ट देखने की जरूरत नहीं, हम तो ऐसे ही फेल है। अब पता है क्या हो रहा है, बाद में क्या पता चल रहा है कि हिंदी हटा दिया। लो भाई अद्भुत अद्भुत कर दिया, हिंदी हटा दिया। ये क्यों हटाया? अब इसका भी पता वही रीजन जानता है लो, है ना भाई, मालिक वही, जज वही, सब चीज़ वही, तो हम लोग क्या कर सकते हैं लो, है ना। रीजन कुछ नहीं पता चला क्यों हटाया नहीं हटाया, हटा दिया। अब आपके अनुमान से या हमारे अनुमान से क्या लगा, बहुत सारे बच्चे जो होंगे वो फेल कर रहे होंगे जो उनके फेवरेट होंगे। अब फेवरेट के मतलब समझ रहे हैं कि कौन होंगे, है कि नहीं है। तो भाई साहब क्या कर सकते थे, वो करेंगे कि लो भाई हमारा फेवरेट हट जाएगा तो, तो हमारा दिक्कत हो जाएगा, ये हटा ही देते हैं, धके हिंदी हटा देते हैं, हिंदी हटाओ, है ना, हिंदी में फेल करे पास कर। अब पहले बोला था कि पास करना अनिवार्य है, ले यार चुट्टा कहीं का क्या बोलता है कुछ समझ नहीं आता है। तो खैर छोड़िए, इस तरह का माहौल रहा है ना तो इस समय भी आने वाले एग्जाम में भी आप लोगों का कंपटीशन बहुत टफ हो जाएगा। लेकिन ऊपर वाले से आप लोग दुआ कीजिएगा लोग कि इस तरह का ना रहे, है ना, जो एग्जाम जो है फेयर हो, तब मजा आएगा आप लोग एग्जाम देने के लिए, है कि नहीं है? वरना का फायदा का मजा एग्जाम देने जाइए, पता चल रहा है कि पहले ही से आधा फिफ्टी परसेंट तो सेट वैसे ही है सब, ठीक है, समझ रहे ना। आगे आइए, है ना, हालांकि कौन क्या सम्मिलित है नहीं सम्मिलित है वो सब अलग का मैटर है, है ना, सबको पता लग गया है, अमूमन अंदाजा सबको हो गया है कि कौन कितना इसमें गिरा हुआ है, ठीक है। आगे ये यही तो खाजा के बारे में दिया है, तो ये तो जीआई टैग से रिलेटेड है, ये कई बार करंट अफेयर में भी आता है। बिहार के जीआई टैग बहुत सारे लीची, जैसे शाही लीची को मिला हुआ है मुजफ्फरपुर का, उसी तरह सिलाव खाजा है, तो ये चीज़ें तो आप लोगों को पता रहना चाहिए। और करंट अफेयर का बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि करंट अफेयर का किस तरह तैयारी किया जाए, साइंस की किस तरह तैयारी किया जाए, मैथ की किस तरह तैयारी किया जाए, मतलब जीएस पर्सन जो है ना उसकी कैसे तैयारी किया जाए। देखो जीएस पर्सन में तो ज्योग्राफी का और ये हिस्ट्री का तो बता दिया, ज्योग्राफी जो मैं तैयारी करा रहा हूँ उसी से वो आठ गो ज्योग्राफी जो है ना वो भी आ जाएगा, उसी में आ जाएगा, ठीक है, डिटेल में पढ़ा जाएगा वो भी कंप्लीट हो जाएगा। और जो हिस्ट्री लिया होगा वो हिस्ट्री इधर से और आठ गो हिस्ट्री ये दोनों उसमें भी कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि आप सभी आपके सामने जीएस के दिखा सारे क्वेश्चन मैंने दिखाया है कि नहीं है, तो ये कंप्लीट हो जाएगा। अब रह गया साइंस, मैथ और करंट अफेयर, ये तीन जो विषय बच जाते हैं, जो आठ आठ नंबर का चौबीस नंबर का जो आएगा, इन पे भी हमें बताऊंगा डिटेल में कि किस तरह पढ़ाया जाए। इसका भी फुल प्लानिंग के साथ एक वीडियो आएगा जिसमें इसका भी ऑपरेशन करके दिखाया जाएगा कि कहाँ कहाँ से पूछ रहा है और कैसे पूछ रहा है, है ना, क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है ना सिलेबस बहुत बड़ा है, लेकिन हम लोग का स्मार्ट वे में पढ़ना है उसको टॉपिक वाइज कि ये ये टॉपिक पढ़ लेते हैं, चौबीस में से है ना पंद्रह प्लस भी लड़ जाएगा क्वेश्चन तो काफ़ी है, बना लीजिएगा। बाकी सब है ना ऊपर वाले के भरोसे दांते काट के मरिएगा तो सही हो गया तो हो गया, है कि नहीं। आगे जी इधर ही भागलपुर क्षेत्र किस लिए प्रसिद्ध है, ये तो ज्योग्राफी का क्वेश्चन है और हिस्ट्री दोनों में मिला दिया। तो भागलपुर वाला क्षेत्र जो ज्योग्राफी में भी बता रहा था तो उस समय भी एनालिसिस में बताया था कि वो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन दो बार पूछा हुआ, एक बार ज्योग्राफी में भी पूछा था और एक बार हिस्ट्री में पूछा हुआ था। तो आप सभी को पता है कि भागलपुर वाला, ये भागलपुर रेशम के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। लेकिन कमेंट करके बताइए, तो ज्योग्राफी में मैं जब एनालिसिस करा रहा था तो उसमें बताया था कि भागलपुर का जो रेशम है किस प्रकार के रेशम फेमस है, कौन सा रेशम का प्रकार है, और रेशम का प्रकार का नाम भी बताया था। थोड़ा कमेंट कर बताइए, तो आप लोग अगर ठीक से देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा, ठीक है। यहाँ देखिए इसके बाद लिखा है ये सारी चीज़ें जो है ये सब करंट अफेयर से रिलेटेड चीज़ें हैं और ये ज्योग्राफी में भी चीज़ें दी हुई है कि लीची कहाँ का था, मुजफ्फरपुर के केला वैशाली का, एक एक डेट वो जगह का नाम भी बताया था कौन कहाँ से है। जो थ्योरी क्लास पढ़ा रहा ना उसमें पूरा बताया हूँ। इसके साथ साथ जो मखाना दिया है, मखाना दिया मधुबनी ये सब दिया है, है ना। लेकिन उसमें यह भी बताया था कि जो खैनी है सुरती उस, उसका कौन सा जो सरिया क्षेत्र था वो सब क्षेत्र के बारे में डिटेल्स में बताया हूँ कि बिहार में जो जो चीज़ें हैं वो कहाँ कहाँ कौन पाया जाता है, ठीक है, है ना। इधर जी ना। अब कहाँ पर सर्वप्रथम छपाई तकनीक विकसित हुआ था, विकास हुआ था, मतलब छपाई का तकनीक का विकास कहाँ हुआ था, चीन में हुआ था, जापान में, कोरिया में कहाँ हुआ था। ये क्वेश्चन वो किताबों में हूबहू दे दिया है, टेंथ क्लास की किताब में सेम वही दे दिया है। विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की छपाई, मतलब कि वही छपाई की शुरुआत या मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई थी, जब ऑप्शन में सेम वो सही दे दिया है, है ना, लगभग लगभग तो यही चीन वाला, ठीक है। आगे आ जाइए, अगला क्वेश्चन समझते हैं। यहाँ आइए, किस स्वदेशी आंदोलन की प्रेरणा हेतु भारत माता की पेंटिंग की चित्रकारी थी। अब देखो ये वाला क्वेश्चन बहुत कोई फंस गया था, बहुत ज्यादा कोई फंसा हुआ था कि कौन सा आंसर होगा, रविन्द्रनाथ टैगोर, देवेंद्रनाथ टैगोर। आपको थोड़ा सा भी पता रहता ना कि ये अवनींद्रनाथ टैगोर जो है ये चित्रकारी से संबंधित है तो आसानी से मार देते हैं। क्वेश्चन का आंसर नहीं भी जानते रहते तब भी मार देते, इनके बारे में आप जानते रहते थे। क्वेश्चन और आंसर से मतलब नहीं, मतलब ये कि इनके बारे में आप थोड़ा भी बहुत जानते रहते हैं तो आंसर तुरंत बना देते। कैसे, अवनींद्रनाथ के बारे में यहाँ सुनिए, है ना, कलाकारों के आधुनिक स्कूल में यहाँ जब जाइएगा तो इनके बारे में पूरी कहानी दी हुई है अवनींद्रनाथ टैगोर के बारे में। देखो क्वेश्चन से इनका जो है ना नाम जो है, जो क्वेश्चन है और ये नाम दोनों क्वेश्चन अलग है और नाम से नहीं बोल रहा हूँ, मैच नहीं करेगा, लेकिन इनके बारे में आप जानते रहते तो आप तुरंत पकड़ लेते आंसर। कैसे, क्योंकि रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में तो जानते हैं कि चित्रकारी में तो होंगे नहीं, ठीक है। देवेंद्रनाथ टैगोर अगर नहीं भी जानते रहते, ये दोनों के बारे में आप नहीं जाने रहते कि देवेंद्र और अवनींद्रनाथ टैगोर, इनके बारे में आप पढ़े रहते हैं तो ऑप्शन आप आसानी से छांट लेते और लगा लेते तुरंत, है कि नहीं। कभी कभी क्या होता है ना कि ऐसा थोड़ी है कि जो पढ़े ला सेम टू सेम आ जाएगा, कभी थोड़ी सी लॉजिक वाला क्वेश्चन आ जाता है जिसको दिमाग से बनाना पड़ता है। अब जो क्या है कि ये एट क्लास का ही किताब का हूबहू है। अब बताइए, जब मैं एट नाइन टेंथ सब क्लास का जब जो कंपटीशन वाला जब तैयारी कराता हूँ तो उसमें बच्चों को जब पढ़ाता हूँ, जब ये पढ़ाया हूँ तो दिमाग में तो जरूर खटका होगा, जो याद किया होगा कि अवनींद्रनाथ जो टैगोर जो है वो चित्रकारी से संबंधित थे, उनके बारे में हम लोग बात किए तो डिबेट किए तो क्लास में तो मार दिया होगा आदमी आराम से, है कि नहीं। जैसे कि इनका आंसर देखिए, ये कोशिश किए हैं दो बार कटने के लिए, उसके बाद लास्टली अब यही लगाए हैं, पता नहीं लगाए कि नहीं लगाए थे।
आ गया जी। या वही भागलपुर वाला, भागलपुर वाला तो आपको तो आंसर तो दिख ही गया तसर सिल्क, है ना। अभी तक जो कमेंट नहीं किया आप कम, कम से कम देखिए कमेंट कर दीजिए कि भागलपुर में जो रेशम है कौन सा रेशम है, किस प्रकार का है, ठीक है। अब आइए अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सचित पुत्र पुस्तक गुलामगिरी, तो ये तो आ गया टी आर ई थ्री का, जो कि टी आर ई थ्री वाला है, इसका भी एनालिसिस करके बहुत जल्द बताने वाला हूँ। अब आप सभी को क्या करना है कि बताना है कि एनालिसिस जो किया गया किस तरह किया गया, जो अड़तालीस को जो क्वेश्चन है, है ना, हो सकता है एक आध दो क्वेश्चन छूट गया हो कि सारे के सारे क्वेश्चन अड़तालीस के अड़तालीस क्वेश्चन जो है, मान के चलिए अगर अड़तालीस क्वेश्चन में से पैंतालीस क्वेश्चन भी आप सभी के सामने, आपके सभी के समक्ष में दिखा दिया कि किस तरह से कहाँ से पूछ रहा है, कौन कौन सा बुक हम लोग को पढ़ने की ज़रूरत है, तो क्या आप सभी को उससे तैयारी नहीं किया जा सकता? बिल्कुल किया जा सकता है, है ना। कोई बड़ा सिलेबस तो है नहीं, पढ़ना क्या है आप लोग को, है ना, ये विश्व इतिहास पढ़ना है। देखो तीन चीज, तीन भागों में बटी हुई इतिहास, पहला पढ़ना है world history, ठीक है, world history भी पढ़ना है, ठीक है। दूसरा पढ़ना है जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है, यानी कि इंडियन नेशनल मूवमेंट, आईएनएम, जो इंडियन नेशनल मूवमेंट, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। और तीसरा पढ़ना है बिहार, ये ना, ये तीन टॉपिकों से पूछ रही है। और तीनों टॉपिकों से मैं तीन तरह का बुक बताऊंगा, है ना, कि कौन कौन से बुक से पढ़ा जाएगा। ये world history को आपको पढ़ना होगा तो नाइन्थ टेंथ का जो है बिहार बोर्ड का, या आप लोगों का क्या बोलते हैं उसको, है ना, S C N C R T का। मैं ज़्यादा आप लोग को बोलूँगा कि बिहार बोर्ड पढ़िए, क्योंकि बिहार बोर्ड में कुछ चीज़ें बिहार की भी उसमें मिला दी गई है, ठीक है। तो world history जो है दोनों को पढ़ सकते हैं, ठीक है, है ना, नाइन्थ और टेंथ का पढ़ सकते हैं, नाइन्थ प्लस टेंथ का, ठीक है, टेंथ का पढ़ सकते हैं, एनसीईआरटी और प्लस बिहार बोर्ड दोनों का पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो world history का पढ़ लीजिएगा नाइन्थ और टेंथ से। अब रह गया कि आईएनएम यानी इंडियन नेशनल मूवमेंट जो है, ये जो है ना टेंथ में, में एक चैप्टर है, शायद चौथा नंबर चैप्टर है, भारत में राष्ट्रवाद। उस चैप्टर में ये पूरे डिटेल से समझ, एक ही चैप्टर में पूरी कहानी को समझा दी गई। और दूसरा जो है एट क्लास में इसका है, एट क्लास में पूरा आईएनएम है यानी इंडियन नेशनल मूवमेंट, यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री जो है, आधुनिक भारत, पूरा आठवां क्लास है, चाहे एनसीईआरटी पढ़िए चाहे एससीईआरटी पढ़िए, बिहार बोर्ड पढ़िए। फिर मैं, मैं बोलूंगा दोबारा, आप एनसीईआरटी पढ़ रहे होंगे तो कोई दिक्कत नहीं पढ़िए, लेकिन बिहार बोर्ड को आप नहीं छोड़ सकते हैं, अगर छोड़ दीजिएगा तो फिर बाद में पछताइएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका एनएम के लिए। और बिहार के लिए जो है ना, बिहार के लिए एक स्पेशल बुक का जो है उसका सेशन करा दूंगा, क्योंकि बिहार का जो है टीआरई थ्री में क्वेश्चन जो लगभग आठ से दस क्वेश्चन आ गए थे बिहार से रिलेटेड, है ना। और कभी कभी इतिहास जो है ना, टोटली इतिहास तो लगभग लगभग हम लोग को बिहार से ही रिलेटेड है ज़्यादातर, ठीक है ना। तो क्वेश्चन आता है इतिहास का तो लगता है भले इतिहास का, लेकिन वो मोस्टली क्वेश्चन बिहार से रहता है, ठीक है। तो बिहार वाला सेशन को भी किया जाएगा। कहाँ से किया जाएगा बिहार वाले सेशन को? तो बिहार के लिए एक स्पेशलिस्ट बुक मेरे पास है, वो एक से दो दिन में कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि पूरा बिहार तो पढ़ना नहीं है, बिहार में सिर्फ इतिहास के बारे में पढ़ना और जिसका ज्योग्राफी का सेशन होगा उसको ज्योग्राफी के बारे में पढ़ना है कि नहीं। तो पतला सा होगा जिसमें लगभग मतलब चार पाँच सौ क्वेश्चन एमसीक्यू क्वेश्चन भी आएंगे और आठ दस पन्ने का जो होगा वो थ्योरी क्लास होगा। तो एक दिन बैठा जाएगा, उसको पूरी तरह से निपटा लिया जाएगा और सब हो जाएगा। जब भी बोलिएगा उसका क्लास लाऊंगा पढ़ा लूंगा। तो world history हो गया आप लोग का, नाइन्थ टेंथ पढ़ लीजिए खूब बढ़िया से, एनसीईआरटी का भी और एससीईआरटी का, बिहार बोर्ड और दोनों को पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद आईएनएम जो हो गया वो आठवां क्लास को भी बढ़िया से पढ़ लीजिए और टेंथ क्लास में उसका एक चैप्टर दिया उसको भी ढंग से पढ़ लीजिएगा। आपके पास उसके अलावा कोई स्पेशलिस्ट बुक होगा तो पढ़िए, लेकिन पहला प्राथमिकता दीजिए आप लोग एनसीईआरटी और एससीईआरटी।
सबसे पहली प्राथमिकता तो बिहार बोर्ड का होना चाहिए। ओकरा बाद आप पढ़िए, पढ़ना होगा आप लोगों को तो उसके बाद आप पढ़िए एनसीईआरटी को। उसके बाद अगर पढ़ना होगा तो कोई स्पेशलिस्ट आपके पास बुक होगा किसी भी सब्जेक्ट का तो पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं, आप जहाँ से पढ़ना हो। और ये सब कुछ करने के बाद हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हम मेरे पास आइए। हम मेरे पास जो भी स्पेशलिस्ट बुक है, एनसीईआरटी तो मेरे पास है ही, एससीईआरटी भी है, और उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे बुक है जो कि स्पेशलिस्ट बुक है हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग अलग। उस सब्जेक्ट का एमसीक्यू क्वेश्चन का भी बुक है मेरे पास और थ्योरी क्लास का भी बुक है, सबका सेशन मैं चलाऊंगा। क्योंकि मैं शुरू से वादा किया था कि ज्योग्राफी का मैं शुरू किया हूँ तो उसको कंप्लीट करूँगा, ठीक है। तो उसको कंप्लीट करने के बाद ही ये बाकी जो है शुरू करने के लिए मैं सोचा था, लेकिन हालांकि आप लोगों का प्यार इतना ज़्यादा मिला कि मैं बहुत जल्द इसको इतिहास का भी और जो स्पेशली जो स्पेशलिस्ट जो बुक है मैं पहले से बोल चुका हूँ उसका भी सेशन मैं हम लोग जल्द शुरू कर दिया जाएगा, आज या कल से कंटिन्यू चालू कर दिया जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद उम्मीद आप लोगों को कि किस कैसा आप लोगों को ये क्लास लगा है ना। उम्मीद कर रहा हूँ कि जो क्लासेज जो एनालिसिस किया हूँ आपके लिए बेस्ट हुआ होगा। और इसके अलावा भी जो कुछ किसी भी तरह का क्वेश्चन होगा तो पूछ लीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाते समय तो बहुत सारी चीज़ें मैं खुद ही भूल जाता हूँ कि क्या बताऊँ क्या नहीं बताऊँ उसमें, है ना। तो कुछ छूट गया होगा तो आप कमेंट करके क्वेश्चन पूछिएगा कि आ, और क्या सजेशन चाहिए, किस तरह का चाहिए। तो यहीं पर करते हैं एंड क्लास को। कैसा लगा क्लास एक बार थोड़ा सा कमेंट करके बता दीजिएगा, है ना। और फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, और दूसरा क्लास कौन सा होना चाहिए इसके बारे में भी आप सजेशन देकर बता सकते हैं। तो यहीं पे करते हैं वीडियो का अंत, और फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।